दोस्तों municipal corporation नगर निगम की तरफ से आपकी ऑफिशियल भर्ती आ चुकी है। जी हाँ दोस्तों, नगर निगम दिल्ली की तरफ से आपका नोटिफिकेशन जारी हो चुका है, जिसमें आठवीं पास, दसवीं पास, बारहवीं पास और ग्रेजुएट कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, ऑल इंडिया लेवल के कैंडिडेट इस वैकेंसी के लिए अप्लाई कर सकते हैं, चाहे मेल हो या फीमेल हो। पूरा डिटेल में जानने के लिए इस वीडियो को शुरू से लेकर के अंत तक देखिएगा। तो दोस्तों आपको यहाँ पे सबसे पहले ऑफिशियल नोटिफिकेशन के जरिए पूरी डिटेल दे देते हैं। दोस्तों आपको नगर निगम दिल्ली की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाना पड़ेगा, वहां पे जाके पूरी डिटेल आपको वैकेंसी के बारे में मिल जाएगी। जी हाँ दोस्तों, आपकी ऑल इंडिया लेवल की वैकेंसी निकल चुकी है। इस वैकेंसी के लिए दोस्तों महिला और पुरुष सभी लोग आवेदन कर सकते हैं। पूरा डिटेल में आपको वैकेंसी के बारे में अपडेट देने वाले हैं। तो दोस्तों सबसे पहले नोटिफिकेशन को देख लेते हैं। दोस्तों जो गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कर रहे हैं पूरा नोटिफिकेशन को अच्छे से रीड कर लीजिएगा। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दूं कि सत्रह हजार नौ सौ दो पदों पर आपकी वैकेंसी निकल चुकी है, जिसमें कंप्यूटर ऑपरेटर के चौबीस सौ बीस पदों पे, कलर के यहाँ पे पचपन सौ चौवन पद रहने वाले हैं, पियोन के यहाँ पे चार हजार नौ सौ छियानवे पदों पे, हेल्पर के इक्कीस सौ इक्यानवे पदों पे और कस्टमर हेल्पलाइन ऑपरेटर के यहाँ पे सत्ताईस सौ इकतालीस पदों पे वैकेंसी निकल चुकी है। ये वैकेंसी दोस्तों ऑल इंडिया लेवल की रहने वाले मेल और फीमेल दोनों ही आवेदन कर सकते हैं। इसके बाद में दोस्तों हमें आपको बताने वाले कि आवेदन कैसे करना पड़ेगा। तो तेरह दिसंबर से आपके ऑनलाइन आवेदन शुरू होने वाले हैं, जिसकी लास्ट डेट रहने वाली है तेरह जनवरी दो हज़ार बाईस। तो दोस्तों तेरह दिसंबर से लेकर के तेरह जनवरी दो हज़ार बाईस तक आप आवेदन कर सकते हैं। आपको यहाँ पे वैलिड ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर डालना पड़ेगा। दोस्तों इसके बाद में हम बात करेंगे वैकेंसी के लिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की। कंप्यूटर ऑपरेटर के लिए यहाँ पे ट्वेल्थ पास होना जरूरी है। कस्टमर हेल्पलाइन ऑपरेटर के लिए भी यहाँ पे बारहवीं पास होना जरूरी है। कलर की पोस्ट के लिए ट्वेल्थ पास, हेल्पर के पोस्ट के लिए आठवीं पास और पियोन के पोस्ट के लिए दसवीं पास होना जरूरी है। दोस्तों कुछ ग्रेजुएशन की पोस्टें भी यहाँ पे ऐड होने वाली, लेकिन उनका यहाँ पे कंफर्मेशन नोटिस नहीं आया है, लेकिन इसी का नोटिस आया तो इस बारे में मैं आपको बताने जा रहा हूँ। दोस्तों वैकेंसी के लिए जो सिलेक्शन प्रोसेस रहने वाला, आपका यहाँ पे शॉर्ट लिस्टिंग की जाएगी, उसके बाद में इंटरव्यू के लिए भी आपको बुलाया जाएगा। आपका दोस्तों कुछ पोस्टों के लिए रिटर्न एग्जाम भी कंडक्ट करवाया जाएगा। आगे हम बात करेंगे एज लिमिट क्राइटेरिया के। तो दोस्तों आपको बता दूं कि मिनिमम एज अट्ठारह साल और मैक्सिमम चालीस साल का एज लिमिट का क्राइटेरिया यहाँ पे रखा गया है। एस सी एस टी के लिए पांच साल का, ओबीसी के लिए तीन साल का, पीडब्ल्यूडी के लिए यहाँ पे पीडब्ल्यूडी में भी दोस्तों एस सी एस टी को पंद्रह साल का, ओबीसी को तेरह साल का और जनरल कैंडिडेट को यहाँ पे दस साल का रिलैक्सेशन मिलेगा। दोस्तों एक्स सर्विसमैन को यहाँ पे पांच साल का रिलैक्सेशन दिया जाएगा। लिस्ट ऑफ डॉक्यूमेंट्स कौन कौन से आपको अपलोड करने पड़ेंगे, recent photograph, signature, ID proof, दसवीं और बारहवीं की मार्कशीट और दसवीं और बारहवीं का certificate, date of birth proof के लिए। आगे दोस्तों हम बात करेंगे आपकी एप्लीकेशन फीस की। U R E W S OBC candidate के लिए साढ़े चार सौ रुपये, एस सी एस टी के लिए यहाँ पे ढाई सौ रुपये रहने वाले हैं। दोस्तों आपको ऑनलाइन पेमेंट करना पड़ेगा फीस का। दोस्तों आपको स्टेप बाय स्टेप पूरा प्रोसेस बता रखा है कि फॉर्म के लिए आपको आवेदन कैसे करना है। अब लास्ट हम देख लेते हैं इंपॉर्टेंट डेट्स की। तो दोस्तों आपको बता दूं कि यहाँ पे तेरह दिसंबर से आपके आवेदन शुरू होने जा रहे हैं, जिसकी लास्ट डेट रहने वाली तेरह जनवरी दो हज़ार बाईस। तो दोस्तों नगर निगम दिल्ली में आपकी वैकेंसी है, काफी अच्छे पदों पर वैकेंसी निकली, सत्रह हजार नौ सौ दो पदों पर मेल और फीमेल दोनों ही कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं। दोस्तों अप्लाई जरूर कीजिएगा। अब मिलेंगे आप नेक्स्ट वीडियो में एक नई अपडेट के साथ में, तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों।